Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. Friends, इस चैनल पर VDO एग्जाम की फुल तैयारी कराई जा रही है, जहां पर हमारी हिंदी टेस्ट सीरीज, हमारी सामान्य अध्ययन टेस्ट सीरीज, ये हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है। और साथ में अगर किसी प्रकार के टॉपिक में अगर प्रॉब्लम होती है तो बच्चों के कमेंट के अनुसार उस टॉपिक को भी यहाँ पर पढ़ा दिया जाता है। तो आज का हमारे यहाँ पर टॉपिक है बुद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म को आपको बस पाँच मिनट में समझ लेना है। साथ में इस टेस्ट सीरीज में हमारी यहाँ पर कुछ आंसर रखे गए हैं, क्वेश्चन आंसर, जिनको आपको बाद में सॉल्व करना है। तो आपको यहाँ पर पहले पढ़ना है, फिर हमारे आंसर को सॉल्व करना है, ताकि कितना आपने पढ़ा, कितना इस वीडियो में सीखा, सभी के आंसर आपके कॉन्फिडेंस के साथ तैयार हो जाएं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये पीडीएफ अच्छी लग रही हो तो हमारे टेलीग्राम नंबर से जाइए, वहाँ पर आपको टेलीग्राम नंबर से ये हमारी वहीं पर डाल दी जाएगी, तो आप वहीं से आपको अपलोड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हमारे कुछ लोग हैं जिन्होंने हमारे पिछले वीडियो में कमेंट किया था। यहाँ पर हमने क्वेश्चन दिया था कि कौन सी जनजाति है जो दीपावली पर शोक मनाती है, तो वो थारू जनजाति है। यहाँ पर किसने किसने सही जवाब दिया है, तो यहाँ पर रश्मि सिंह ने सही जवाब दिया है, जय गोविंद ने सही जवाब दिया है, पटेल एस बी चौधरी ने भी सही जवाब दिया है, और यहाँ पर तरुण वर्मा ने सही जवाब दिया है। एक क्वेश्चन और था कि हमारा जो बाईसवां, अ, जो बनाया जाएगा फीफा वर्ल्ड कप, वो कहाँ पर मनाया जाएगा, तो हमारा ये होगा दोहा कतर में होगा। ठीक है, तीन लोगों ने सही जवाब दिया है, साथ में नंदिनी गुप्ता ने भी इसका सही जवाब दिया है। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आप लोग रिस्पांस दे रहे हैं, हमारी मेहनत का फल आपको मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर चल लेते हैं, हम लोगों को पढ़ना है यहाँ पर बौद्ध धर्म। ठीक है, तो चलते हैं हमारा यहाँ पर शॉर्टकट में हम समझने का प्रयास करेंगे। तो ये हमारा है पहला क्वेश्चन कि लाइट ऑफ एशिया किसे कहते हैं, तो लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसे जाना जाता है, गौतम बुद्ध को ही जानते हैं। ठीक है, बुद्ध का अर्थ क्या हो जाता है, कभी-कभी छोटा सा क्वेश्चन होता है कि बुद्ध का अर्थ क्या होता है, तो बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञान। ठीक है, अब बुद्ध की संपूर्ण घटनाएं जो होती हैं उनके जीवन के बारे में तो देख लेते हैं। जो हाथी है प्रतीक, तो वो गर्भ में आना, अर्थात जब बौद्ध जी अपनी माँ के गर्भ में आए थे तो वो हाथी का प्रतीक माना जाता है। जो बुद्ध का जब जन्म हुआ था वो हमारा कमल का प्रतीक होता है। ग्रह त्याग की घटना घोड़ा है। ठीक है, घोड़ा हमारा क्या है, ग्रह त्याग की घटना है। जो बोधि वृक्ष है तो ये ज्ञान प्राप्ति का स्थान है। जो धर्म चक्र है ये हमारा प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में। और एक जो महापरिनिर्वाण, अर्थात क्या हो जाना, उनकी मृत्यु का प्रतीक हमारा महापरिनिर्वाण कहा जाता है। ठीक है, अब देखते हैं कि गौतम बुद्ध अर्थात बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे, तो यहाँ पर गौतम बुद्ध थे। ठीक है, अब यहाँ पर इनका जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, तो पाँच सौ तिरसठ बीसी में, पाँच सौ तिरसठ ये ईस्वी में हुआ था। ठीक है, लुम्बिनी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था, लुम्बिनी नेपाल में पड़ती है। यहाँ पर है जो बीसी में हुआ था, आपको यहाँ पर देख लेना, बीसी में हुआ था। इनकी माता का नाम महामाया था और इनके पिता का नाम शुद्धोधन था। इनकी माता का जो इन्होंने क्या किया था, इनकी माता का जो देहांत बहुत ही अल्प अवस्था में हो गया था, जब इनका जन्म हुआ था तब इनकी माता का देहांत हो गया था। तो इस कारण इनका पालन पोषण जो किया था उन किसने किया था, उनकी मौसी थी प्रजापति गौतमी, ठीक है, इन्होंने इनकी सेवा की थी, अर्थात इनको पालन पोषण इनकी मौसी ने किया था। और इनकी एक पुत्र की प्राप्ति भी हुई थी राहुल, जिनका नाम था, गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम भी पूछ लेता है तो क्या था, राहुल था, ठीक है। और इनके प्रथम गुरु का नाम भी पूछ लेता है तो गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु का नाम था अलार कलाम, ठीक है, क्या था, अलार कलाम। इसके बाद ये हमारे 29 वर्ष की अवस्था में क्या हुए कि इन्होंने अपना गृह त्याग दिया, घर त्याग दिया, और घर त्याग देने की घटना को कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण। यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है, महाभिनिष्क्रमण। और ये 29 वर्ष की अवस्था में अपना घर को त्यागे थे। और इनके एक हमारे सेकंड गुरु थे, कभी कभी सेकंड गुरु भी पूछ लेते हैं, तो सेकंड गुरु का नाम था रुद्रक रामपुत्र। क्या नाम था, रुद्रक रामपुत्र नाम था। और नेक्स्ट हमारे कि इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति किया था, ये हमारे 35 वर्ष की अवस्था में वैशाख पूर्णिमा, ठीक है, कब किया था, वैशाख पूर्णिमा के दिन ही नहीं किया था। जो इनकी हमारी घटनाएं हैं सभी पूर्णिमा के दिन ही घटित होती हैं, ठीक है, इसीलिए पूर्णिमा जो बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है इसी के कारण ही मनाया जाता है। तो इनको जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो 35 वर्ष की अवस्था में वैशाख पूर्णिमा के दिन निरंजना नदी, कौन सी नदी यहाँ पर पूछ लेते हैं, निरंजना नदी, पीपल वृक्ष के नीचे, ठीक है, पीपल वृक्ष हमारे जिसे बोलते हैं बोधि वृक्ष, ठीक है, पीपल वृक्ष को बोलते हैं बोधि वृक्ष, और बोध गया में इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। इन्होंने क्या किया, पहला उपदेश दिया पांच शिष्यों को, ठीक है, इन्होंने पहला उपदेश दिया सारनाथ में पांच हमारे शिष्यों को, और वही हमारा जो उपदेश होता है उसे बोलते हैं धर्म चक्र परिवर्तन। क्या बोलते हैं, धर्म चक्र परिवर्तन। कभी कभी पूछता है कि गौतम बुद्ध द्वारा दिया गया पहला उपदेश क्या कहलाता है, तो धर्म चक्र परिवर्तन, और कहाँ पर दिया था, तो ये दिया था हमारा सारनाथ में, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन होता है कि गौतम बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए, तो इन्होंने सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती, जो कि हमारा पाली भाषा में सर्वाधिक भाषा, सर्वाधिक भाषा जो थी इनकी पाली भाषा में, ठीक है, तो पाली भाषा में इन्होंने उपदेश दिया और सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए, श्रावस्ती में दिए, ठीक है। और इनकी जो मृत्यु हुई तो वो मृत्यु हमारी कब हुई थी, तो इनकी कुशीनगर में हुई थी। कभी कभी ये जगह पूछ लेता है कि कहाँ पर हुई थी, तो कुशीनगर में हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, ठीक है, चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुई थी। और इनकी मृत्यु की घटना कहा जाता है महापरिनिर्वाण। क्या कहा जाता है, महापरिनिर्वाण। आप लोग फ्रेंड हम थोड़ी स्पीड में बोलते हैं ताकि आपका सिलेबस जल्दी से जल्दी कवर हो जाए, तो उसमें से आए कभी-कभी गलतियां हो जाती हैं बोलने में, मगर आपको यहाँ पर लिखा होता है उसी पर कमेंट आप लोग ज़्यादा मत करिए करिए, क्योंकि आप उस चीज़ पे कमेंट ज़्यादा करते हैं जहाँ पर कमियाँ हो जाती हैं, ठीक है। तो आप कमियाँ नहीं अच्छाइयाँ देखिए कि हम आपको साथ कितना मेहनत कर रहे हैं और रात दिन आपके साथ मेहनत कर रहे हैं, हर प्रकार की टेस्ट सीरीज भी लाते रहते हैं। तो यहाँ पर इनकी भाषा क्या थी, तो फ्रेंड क्या थी भाषा इनकी, पाली भाषा थी, ठीक है।
और यहाँ पर देख लेते हैं कि इनसे संबंधित हमारा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ पर हुई थी? तो प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी हमारी राजगिरा में हुई थी, ठीक है, राजगिरा में हुई थी। कब हुई थी? जब इनकी मृत्यु हुई थी उसी ईस्वी पूर्व में, ठीक है, चार सौ तिरासी ईस्वी में। तो होता है कि पहली जो मृत्यु, जो इनकी पहली घट जो संगीति हुई थी तो वो किसके शासनकाल में हुई थी? तो ये हुई थी आजात शत्रु के शासनकाल में, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर रा और आ, रा आ, ठीक है, तो राजगृह में हुई थी आजात शत्रु के शासनकाल में। नेक्स्ट है कि द्वितीय बौद्ध संगीति हुई थी तो ये हमारी वैशाली में हुई थी तीन सौ, ये हमारी तिरासी ईस्वी में, ठीक, तीन सौ तिरासी में। देखो पहले चार सौ तिरासी थी, दूसरी हमारी तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। और कहाँ पर हुई, किसके शासनकाल में? काला शोक के शासनकाल में हुई थी। अभी आपको टेस्ट सीरीज भी लगाना है, आपको अच्छे से देखना है। यहाँ पर तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी और यहाँ पर राजा हमारे कौन से थे? अशोक थे, ठीक है, दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व में। बौद्ध जो हमारे चतुर्थ बौद्ध संगीति ये हमारी हुई थी कुंडलवन में, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी हमारे कुंडलवन में और ईस्वी पूर्व की प्रथम शताब्दी में कनिष्क के शासनकाल में, ठीक है। कुषाण वंश के सबसे प्रतापी राजा कौन थे? कनिष्क थे, ठीक है। और यहाँ पर जो चौथी हमारी बौद्ध संगीति हो गई उसके बाद ये हमारा धर्म दो भागों में टूट गया था, अर्थात महायान और हमारा हीनयान में टूट गया था, ठीक है। अर्थात महायान कौन होते थे? वे लोग जो थे वो दार्शनिक मानते थे, इनको लोग दार्शनिक मानते थे। जो लोग हीन थे वो लोग कहते थे ये अवतारी पुरुष हैं, ठीक है। अब एक क्वेश्चन हमारे इनसे जुड़ा होता है कि इनकी पुस्तक का नाम क्या है जो इनके बारे में दिया गया है, तो उस पुस्तक का नाम है त्रिपिटक। अभी हमारे पीसीएस में भी पूछा गया था क्वेश्चन कि बुद्ध की जो घटनाएँ हैं वो किस पुस्तक में मिलती हैं, तो त्रिपिटक पुस्तक में मिलती हैं। और एक होता है कि जातक कथाएँ जो किससे संबंधित हैं, तो जातक कथाएँ किससे संबंधित, हमारे बौद्ध धर्म से ही संबंधित है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने यहाँ पर देखिए कि हमने ईस्वी भी लिखा दिया है, गुफा भी बता दिया है, शासक बता दिया है और संगीति अध्यक्ष भी बता दिया है। यहाँ पर कभी-कभी ये पूछता है कि प्रथम बौद्ध संगीति किस के अध्यक्ष, हमारे इसके अध्यक्ष कौन थे, तो हमारे इसके अध्यक्ष कौन थे, तो यहाँ पर थे महाकश्यप जी, ठीक है। कौन थे? महाकश्यप जी थे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इसमें देख लेना है, यहाँ पर टेस्ट सीरीज आप देखेंगे तो टेस्ट सीरीज में आप आसानी से यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। यहाँ पर जो चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद बौद्ध धर्म हमारी दो भागों में टूट गया था, अभी हमने आपको बता दिया। तो यहाँ पर ये होता है कि जो भारत में प्रथम मूर्ति जिसकी पूजा की गई वो हमारे कौन थे? गौतम बुद्ध ही थे। नेक्स्ट हमारे कि बंगाल के शैव शासक शशांक, कौन? शैव शासक हमारे शशांक जो थे इन्होंने ही बोधि वृक्ष को कटवा दिया था, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे यहाँ पर है कि कनिष्क हर्षवर्धन महायान शाखा के पोषक थे अर्थात शासक थे, ठीक है। और यहाँ पर इनसे जुड़ी हुई कुछ घटनाएँ हैं कि गृह त्याग की घटना क्या होती है, महाभिनिष्क्रमण होती है, ज्ञान प्राप्ति की घटना संबोधि होती है, ठीक है। और जो बोधि वृक्ष था, प्रथम उपदेश देने की घटना हमारी धर्मचक्र परिवर्तन होता है और इनके देहांत की जो घटना थी महापरिनिर्वाण था, ठीक है। अब यहाँ पर एक पॉइंट और आपको थोड़ा सा देखना है कि बुद्ध की मृत्यु के पश्चात उनके अवशेषों को आठ भागों में बांटकर आठ स्तूपों का निर्माण किया गया। गौतम बुद्ध को तथागत एवं शाक्य मुनि भी कहा जाता है। ये भी देखना कि गौतम बुद्ध को तथागत एवं शाक्य मुनि भी कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा है कि जो बौद्धों का सबसे पवित्र एवं महत्वपूर्ण त्यौहार होता है तो बुद्ध पूर्णिमा होती है। कौन होती है? बुद्ध पूर्णिमा, जो वैशाख पूर्णिमा को मनाया जाता है। बौद्ध धर्म में बुद्ध पूर्णिमा के दिन का इसलिए महत्व है क्योंकि इसी दिन बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति एवं महापरिनिर्वाण भी हुआ था। यहाँ पर हमने यहाँ पर जिनका जीवन परिचय बता दिया है कि इनका जन्म हुआ था कब, तो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में नेपाल की तराई क्षेत्र में कपिल वस्तु के समीप लुम्बिनी नामक शाक्य क्षत्रिय कुल में हुआ था। कभी कभी ये पूछ लेता है किस कुल में हुआ था, शाक्य क्षत्रिय कुल में हुआ था। और इनके पिता का नाम शुद्धोधन, माता का नाम महामाया, उन्हीं से संबंधित सभी था। तो ये हमारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। यहाँ पर सोलह वर्ष की आयु में इनका जो सोलह वर्ष की आयु में इनकी विवाह हो गया था यशोधरा से, ठीक है। इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा और इनको पुत्र की प्राप्ति हुई थी, राहुल नाम था। और उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्होंने ग्रह त्याग दिया था। और इन्होंने चार दृश्य भी देखे थे, ठीक है। इन्होंने अपने जीवन से संबंधित चार दृश्य थे, क्या थे? तो वृद्ध व्यक्ति को देखना, रोगी को देखना, मृतक को देखना एवं सन्यासी को देखना। यहाँ पर बुद्ध के ग्रह त्याग का प्रतीक हमारा घोड़ा माना जाता है। उनके घोड़े का नाम क्या था? कंथक था। और सारथी का नाम क्या था? चन्ना था। अगर फ्रेंड्स आपने पूरा वीडियो देखा है तो यहाँ पर टेस्ट सीरीज आप आसानी से लगा पाएंगे। यहाँ पर बुद्ध ने लगातार भ्रमण किया, ठीक है। केवल वर्षा ऋतु छोड़कर इन्होंने 40 वर्ष तक वर्ष तक उपदेश दिए। इन्होंने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए? कौशल प्रदेश की राजधानी कौन थी? श्रावस्ती। बुद्ध ने अपने जो उपदेश दिए किस भाषा में दिए? पाली भाषा में। तो फ्रेंड्स अब हमारा यहाँ पर टॉपिक आ जाता है टेस्ट सीरीज का, ठीक है। टेस्ट से कि आपने यहाँ पर कितना सीखा तो उसको यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि आपने कितना यहाँ पर सीखा और कैसे क्वेश्चन इसके हमारे बन सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, तो पहला क्वेश्चन से लेके चलते हैं। क्वेश्चन है कि इनमें से किसका महायान, ठीक है, इनमें से किसका महायान बौद्ध मत के मूल विचारों के निरूपण से संबंध था। तो इसमें कौन संबंधित थे? तो यहाँ पर आपको कौन से संबंधित थे? नागार्जुन संबंधित है, ठीक है, नागार्जुन संबंधित थे इनसे। ये आपका क्वेश्चन कुछ हमारे यहाँ टेस्ट सीरीज में ऐसे मिलेंगे। नेक्स्ट हमारा है कि बुद्ध की जीवनी की रचना बौद्ध साहित्य में विशेष स्थान रखती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक बुद्ध की पूर्ण जीवनी है? तो इनकी पूर्ण जीवनी हमारी कौन सी है? तो ये हमारी है ए नंबर जो ललित विस्तार है, इसमें से इनकी पूर्ण जीव, जीव, जो पूर्ण जीवनी मिलती है। नेक्स्ट हमारा है तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे?
तो तिब्बत में बौद्ध जो प्रचार करने वाले थे वो हमारे थे कौन? तो यहाँ पर सी नंबर होगा, पद्म संभव थे। ठीक है, कौन थे? पद्म संभव थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा जो बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप बुद्धिमान था? दोनों में बताना है आपको कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में क्या समानता थी। तो यहाँ पर देख लेते हैं, तप और भोग की अति परिहार ये तो है नहीं, वेद प्राणायाम के प्रति अनास्था, कर्मकांडों की फलवस्था का निषेध, यहाँ पर ये जो हमारा बी नंबर है, ये एक, ये दो और तीन, ये दोनों हमारे यहाँ पर सही हैं, अर्थात हमारा यहाँ पर देख सकते होंगे कोई ऑप्शन होगा। हाँ, यहाँ पर ऑप्शन है बी जो कि दो और तीन ही है, ये हमारा सही होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया जा रहा है कि बौद्ध तथा जैन धर्मों की धर्म विश्वास करते थे। बौद्ध और जैन दोनों किस धर्म पर विश्वास करते थे? तो ये किस पर करते थे? कर्म तथा पुनर्जन्म। किसके विषय में? कर्म तथा पुनर्जन्म सिद्धांत पर ये विश्वास करते थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? तो ये देखो आसानी से आ गया होगा कि हमारा पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में लुम्बिनी में हुआ था, जो कि नेपाल के तराई क्षेत्र पर पड़ता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि बुद्ध के अनुसार निर्वाण प्राप्त किया जा सकता है, तो हमारा ए नंबर सही होगा, इच्छाओं को कम करके, इच्छाओं को कम करके प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ पर है कि बौद्ध धर्म दो शाखाओं में बढ़ गया था, ठीक है, बौद्ध धर्म दो शाखाओं में बढ़ गया था, तो इसमें से कब बढ़ा था? ठीक है, तो महायान समर्थकों के अनुसार कब बढ़ा था? तो यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? तो यहाँ पर देख सकते हैं बुद्ध के विचारों को मानने से निर्वाण प्राप्त हो सकता है, और पहला हमारा कौन था? बुद्ध की भक्ति करने से निर्वाण प्राप्त हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? तो भाई यहाँ पर ए सही किया जाएगा, बुद्ध की भक्ति करने से निर्वाण प्राप्त हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ पर है दस नंबर, दस नंबर है कि बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर निम्नलिखित में कौन सा था? तो यहाँ पर दस नंबर हमारा कौन सा था? तो सर्वाधिक अंतर था हमारा देवी देवताओं की पूजा। किससे? देवी देवताओं की पूजा, ये हमारा इनमें अंतर था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि किस भाषा का ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया है? तो क्वेश्चन आपको यहाँ पर ग्यारह नंबर में आपको बताना है कि किस भाषा का ज़्यादा ज़्यादा प्रयोग यहाँ पर बौद्धवाद के लिए अर्थात उनके प्रचार प्रसार के लिए गौतम बुद्ध ने किया है, या उनके प्रचारक लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा किस शब्द का प्रयोग किया है, किस भाषा का प्रयोग किया है, तो आपको ये क्वेश्चन को जवाब देना है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो ऐसा कैसा लगा? ऐसी हमारी टेस्ट सीरीज होगी ताकि आपको पूरा का पूरा ज्ञान आपको मिल जाए। और अगर आपको फ्रेंड्स ये पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम नंबर से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको टेलीग्राम नंबर पर ये हमारी डाल दी जाएगी, वहीं से आप इसको पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको कमेंट करके बताना है कि आपको क्या ये पहले से इतना ज़्यादा गहरा अध्ययन था या नहीं था। तो अगर आपको ऐसे ही हमको वीडियो चाहिए तो आपको लाइक भी करना है, हमें मोटिवेट भी करना है, साथ में हम आपको उस मंजिल तक पहुंचाने लायक भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।